नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं, मैं हूं परमवीर सिंह। बिहार में लगेगा पाँच दिन का लॉकडाउन, बिहार में लगेगा सात दिन का लॉकडाउन। ये तमाम खबरें या पोस्ट आप सोशल मीडिया पर देख रहे होंगे। कई लोग व्हाट्सएप स्टेटस पे या फेसबुक के माध्यम से या ट्विटर के माध्यम से ये बता रहे हैं कि बिहार सरकार जल्द ही बिहार में लॉकडाउन लगा सकती है या फिर पाँच दिन तक लॉकडाउन लगने वाला है या फिर कोई कोई तो सात दिन तक लॉकडाउन लगाने की बात कह रहा है। लेकिन सच्चाई कुछ और है, क्योंकि यह सारी जो खबरें चल रही हैं वो मात्र एक अफवाह है और इस खबर से आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक नहीं होने की ज़रूरत है, क्योंकि बिहार में जो कोविड के केस हैं अभी उतने भी नहीं बढ़े हैं कि बिहार को लॉकडाउन की ज़रूरत है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज शाम को बैठक करेंगे और यह फैसला लेंगे कि बिहार में आगे क्या करना है। लेकिन अभी लॉकडाउन पर विचार नहीं होगा, क्योंकि आपको भी मालूम है कि बहुत सारे आबादी को वैक्सीनेट कर दिया गया है और वैक्सीनेशन के बाद, कोविड होने के बाद भी आदमी को मृत्यु का खतरा कम है, यानी कि डेथ रेट कम है। इसके साथ ही अभी जो अर्थव्यवस्था की हालात है वो उसकी सच्चाई सबको मालूम है कि अगर एक बार फिर से बिहार या देश लॉकडाउन जैसे स्थिति में जाता है तो फिर यहाँ की अर्थव्यवस्था को क्या होगा, रोज़गार को क्या होगा। जो इतने दिनों से व्यापारी जो दुकान घाटे में चल रहा था वो अब जाकर कुछ लाइन पर आया है, लेकिन अगर बिहार सरकार लॉकडाउन लगा देगी तो फिर उनका व्यवसाय का क्या होगा। ये तमाम तरह की बातें हैं जिसको लेकर हम ही नहीं, बिहार सरकार, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी सोच रहे होंगे। तो खबरें अभी तक जो आ रही है, जो सूत्र हमारे बता रहे हैं, उसके हिसाब से बिहार सरकार ज़्यादा से ज़्यादा नाइट कर्फ्यू लगा सक-, लगाएगी। इसके अलावा जो कोविड का प्रोटोकॉल है उसे और मजबूत कर दिया जाएगा, जैसे कि आ, आधे आबादी, जैसे मतलब जो बस है उसमें आधे पैसेंजर बैठेंगे, या कोई रेस्टोरेंट चल रहा है तो एक कुर्सी छोड़कर दूसरा जो ग्राहक है बैठेगा और खाना खाएगा, यानी कि जो कोविड का प्रोटोकॉल है उसे पूर्ण रूप से लागू कर दिया जाएगा। इसके अलावा हो सके तो जो शैक्षणिक संस्थान है उन्हें बंद कर दिया जाए, लेकिन लॉकडाउन का सवाल अभी नहीं है। बिहार में उतने केस नहीं मिल रहे हैं, तीन सौ ढाई सौ के आसपास अभी केस मिले हैं, बारह सौ के ग्यारह सौ के आसपास एक्टिव केस हैं, वो भी पूरे बिहार की बात करें तो पूरे बिहार में खास करके सिर्फ दो जगह पर कोविड के केस ज़्यादा मिल रहे हैं। वो जगह है राजधानी पटना और दूसरा जगह है गया। यहाँ पर सबसे अधिक केस मिले हैं। लेकिन अन्य ज़िलों की बात करें तो वहाँ पर अभी चिंता का विषय नहीं है, पाँच या दो केस मिल रहे हैं। तो कई जिले ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर अभी भी कोरोना के एक भी मरीज नहीं नहीं है। तो ऐसे में संपूर्ण बिहार लॉकडाउन की बात तो बनती ही नहीं है। तो ये जो सारी खबरें चल रही हैं एक तरह से अफवाह है। आज शाम को नीतीश कुमार बैठक में क्या कुछ फैसला लेंगे, बिहार इंश्योरेंस सबसे पहले आपको बताएगा कि बिहार सरकार ने आगे कोविड को रोकथाम करने के लिए क्या कुछ फैसला लिया है और क्या कुछ नियम में बदलाव किए हैं और जो नया प्रोटोकॉल आएगा उसके तहत, जो नया गाइडलाइन आएगा उसके तहत क्या-क्या सावधानी बरतनी है। इसके साथ ही ये भी बता दें कि पंद्रह जो पंद्रह जनवरी के बाद खरवास ख़त्म हो रहा है तो फिर शादियों का सीज़न भी आ रहा है। हिंदू समुदाय में इस वक्त शादी खूब होती है, तो शादी को भी लेकर गाइडलाइन बिहार सरकार के तरफ से जारी किया जा सकता है। तो जो कुछ भी गाइडलाइन आएगा वो सबसे पहले बिहार इंश्योरेंस आपको बताएगा। लेकिन बिहार में संपूर्ण लॉकडाउन की बात सरासर झूठी खबर है और इस तरह की अफवाह से आप लोग बचें। सिर्फ सत्यापित जो न्यूज़ चैनल हैं या फिर जो सोर्स हैं उसी पर भरोसा करें। सोशल मीडिया पर क्या कुछ चल रहा है उसको देखकर पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें। कोरोना की स्थिति आपके तरफ क्या है कमेंट करके बताइएगा। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद।